हाय गाइस, हमारे इन सभी वीडियो में आपके कमेंट आ रहे थे कि सर अभी एक नया फिर से आर्टिकल आया हुआ है जो कि नोटिस आपके CSVTU के ऑफिशियल साइट पर, तो उस पर कुछ और कहा गया है, तो उस पर आप कुछ वीडियो बनाइए या उस पर कुछ क्लियर करिए। तो चलिए इस वीडियो में बात करें कि आपका जो नया नोटिफिकेशन आया है उस पर क्या कहता है, आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करते हैं। तो जब आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साइट पर इनके आ जाएंगे CSVTU dot A C dot in पर, तो यहाँ पे नोटिस आपका खुल जाएगा। 29 सितंबर 2020 का ये अपडेटेड है नोटिफिकेशन रिगार्डिंग एकेडमिक कैलेंडर। इसी को हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, फिर आपका पेज कुछ इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पे अधिसूचना में लिखा है, विश्वविद्यालय द्वारा जुलाई दिसंबर 2020 का शैक्षणिक कैलेंडर पूर्व में जारी किया गया था। यानी कि ये पूर्व मतलब क्या, 24/9/2020 को जारी किया गया था। ये जो नया एकेडमिक कैलेंडर सेशन है आपका, ठीक है, जुलाई से दिसंबर तक का, यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इसके बारे में लिखता है आगे इसमें, जिसमें परीक्षा संबंधी अनुसूची मतलब शेड्यूल जारी किया गया था, तो हमने आपको अपने वीडियो में बताया था, ठीक है। परंतु कोविड नाइन्टीन की परिस्थितियां सामान्य न होने की स्थिति में विश्वविद्यालय संशोधित अनुसूची भविष्य में जारी करेगा। ये जो साइन हुआ है कुल सचिव सर के साइन से यहाँ पे निकला है ये आदेश 29/9/2020 को। इसका मतलब ये हुआ है कि यहाँ पे जो आपका दिया हुआ है Academic Session, इसमें जो डेट दिया है, जो टाइमिंग दी हुई है आपको, ठीक है, कि दिसंबर में होना है कि जनवरी में जो जो पेपर होना अलग-अलग डेट पर, वो डेट आपका क्या होगा, अगर कोविड नाइन्टीन का केस छत्तीसगढ़ में बढ़ता है तो वो डेट आपका संशोधित हो सकता है, चेंज हो सकता है। यहाँ पे साफ-साफ वही लिखा है कि ये जो शेड्यूल जारी किया गया है, परंतु कोविड नाइन्टीन की परिस्थितियाँ सामान्य न होने पर, अगर कंडीशन सामान्य न हो तो यहाँ पे क्या होगा, विश्वविद्यालय संशोधित अनुसूची भविष्य में जारी करेगा। तो यहाँ पे संशोधित हो सकता है। आप जब इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे स्टार मार्क आता है, ठीक है। मैंने आपको अपने इस वीडियो में स्टार मार्क को भी अच्छे से आपको डिफाइन करने की कोशिश की है कि स्टार मार्क का मतलब क्या था, कि आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका कंफर्म नहीं है कि यही डेट पर हो सकता, हो सकता है डेट बढ़ भी सकता है। तो यहाँ पे CSVTU ने वहाँ पे स्टार मार्क करके बताया था, यहाँ पे जो अधिसूचना है इस पर इन्होंने क्लियर कर दिया है।
वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी नॉलेजेबल लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। अगर आप हमारे साथ इंस्टाग्राम में जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें वहां पे फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें।